हेलो दोस्तों, नमस्कार। ये लेक्चर नंबर थर्ड में आपका स्वागत है और एक हम नए इन्फॉर्मेशन के साथ आए हैं। इसमें हम लोग फिर से वही 25 क्वेश्चंस करने वाले हैं। तो आज का जो हमारा पहला क्वेश्चन है दोस्तों वो कुछ इस तरह का है। पहला क्वेश्चन है हमारा, ये आपको दिख रहा होगा, स्क्रीन पे आ गया होगा। तो दोस्तों फर्स्ट क्वेश्चन है कि देखिए देखिए इसमें हम पहले जो फर्स्ट लेक्चर में जो हम आपको इन्फॉर्मेशन दिए हैं कि आपको हिंदी इंग्लिश दोनों पढ़ना है और जो जो इम्पोर्टेंट बातें हैं वो भी आपको ध्यान रखना है। तो अगर आप इस सीरीज़ का पहला लेक्चर नहीं देखे हैं तो पहला लेक्चर देख लीजिए, ताकि वहाँ से आपको बेसिक इन्फॉर्मेशन क्या होगा पता चल जाएगा। तो सबसे पहले अब हम वन बाई वन क्वेश्चंस को क्या करते हैं, डिस्कस करते हैं। तो आज का जो हमारा पहला क्वेश्चन है दोस्तों वो कुछ ऐसा है। पहला क्वेश्चन कह रहा है कि जब पढ़ाते समय आपको महसूस हो कि बहुत सारे विद्यार्थी ध्यान नहीं दे रहे हैं तो आप अपनी प्रतिक्रिया क्या होगी, ठीक है। तो देखिए, अगर जब आप पढ़ाना स्टार्ट करते हैं तब आपको पता चले कि आपका जो शिक्षण विधि है या फिर जो आप पढ़ा रहे हैं उस पर बहुत से बच्चे क्या कर रहे हैं, ध्यान नहीं दे रहे हैं। तो बहुत सा जैसे एक दो बच्चे ध्यान नहीं दे रहे होंगे तो आप तो समझिए कि अच्छा अच्छा बच्चे में ही कोई गलती है, लेकिन आपके शिक्षण में यहाँ पे मेन पॉइंट लिखा हुआ है कि बहुत सारे बच्चे ध्यान नहीं दे रहे हैं। इसका मतलब क्या हो रहा है, पहला आंसर जब हम लोग पढ़ते हैं तो कह रहा है कि आप उन्हें ध्यान देने को कहेंगे। तो जैसा मैं पहले भी बता चुका हूँ कि आपको इस तरह के आंसर करने से पहले क्या करना है, चारों को आंसर्स को पढ़ना है। आप शिक्षण विधि में परिवर्तन करेंगे। इसके बाद नेक्स्ट वन कह रहा है कि आप कक्षा छोड़कर चले जाएंगे, तो ये तो सबसे <laughs> ऑड सिचुएशन, ये पहले ही गलत हो गया। आप उसी तरह पढ़ाते रहेंगे तो ये भी गलत है। तो पहला उन्हें ध्यान देने कहेंगे या फिर दूसरा आंसर होगा। तो देखिए अगर बहुत सारे बच्चे हैं तो जाहिर सी बात है कुछ टीचर में ही फॉल्ट होगा। अगर एक दो बच्चे बदमाशी कर रहे हैं तो उन्हें ध्यान देने कहा जा सकता है। तो यहाँ बहुत सारे बच्चों की बात हो रही है, तो बहुत सारे बच्चों की बात हो रही है, तो इसका आंसर कौन सा होगा दोस्तों, बी होगा। इसका आंसर कौन सा होगा दोस्तों, बी होगा। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ बात करते हैं। तो हमारा आज का दूसरा जो क्वेश्चन है वो कुछ ऐसा है। दूसरा क्वेश्चन आपके सामने आ गया होगा। तो दूसरा क्वेश्चन में जब हम लोग बात करते हैं तो देखिए दूसरा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि कक्षा में प्रवेशित होने के पश्चात आप सबसे पहले क्या करना पसंद करेंगे, ठीक है। यानी कि जब से सबसे पहले आप कक्षा में एंट्री करते हैं तो एंट्री लेने के बाद आप कौन सा जो कार्य है वो करना पसंद करेंगे। तो पहला पाठ शिक्षण का प्रारंभ करेंगे, कक्षा को व्यवस्थित करेंगे, श्याम पट पर लिखना प्रारंभ करेंगे और उपयुक्त में से कोई नहीं। तो 102 का थोड़ा इंग्लिश में पढ़ लेते हैं कि after entering the class what you like to do the at first, ठीक है। तो यहाँ पे इसका आंसर कौन सा होगा, तो देखिए इसका आंसर ए नहीं होगा, ठीक है। ये जो बच्चा लगा के आया वो गलत लगा के आया। पहले पाठ देखिए सच सबसे पहले कक्षा को हम लोग क्या करेंगे, व्यवस्थित करेंगे। आप पहले व्यवस्थित करेंगे, कक्षा में व्यवस्थित है कि नहीं, सब बच्चे सही से बैठे हैं कि नहीं, ये सब हम सुनिश्चित करेंगे। उसके बाद क्या करेंगे, श्याम पाठ पे हम लोग डेट वगैरह लिखेंगे। उसके बाद फिर हम क्या करेंगे, पढ़ाना प्रारंभ करेंगे। तो इसका जो आंसर होगा दोस्तों वो बी करेंगे कि कक्षा को सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, व्यवस्थित करेंगे, मैनेज द क्लास. सबसे पहले क्लास को हम लोग मैनेज करेंगे।
नेक्स्ट वन अगर हम क्वेश्चंस की बात करें तो हम लोग तीन नंबर के क्वेश्चंस पे आते हैं दोस्तों। तो तीन नंबर का जो क्वेश्चन है हमारा वो कह रहा है कि शिक्षक के विद्यार्थियों के संबंध मधुर होने चाहिए, क्योंकि अच्छा तो कह रहा है कि the relationship with student should be good as, हाँ क्यों होना चाहिए आप खुद ही सोचिए। जब कभी भी आपको क्वेश्चंस इस तरह का बनाना हो तो जैसा कि आपको पता है कि आप अपने आप को एक स्टूडेंट मान के या फिर अपने आप एक टीचर मान के और आंसर जब आप सोचिएगा तो आंसर आप खुद ही निकाल सकते हैं। तो मधुर होने चाहिए संबंध, ऐसा क्यों कह रहा है? तो विद्यार्थी कक्षा में सहज महसूस करते हैं, कंफर्टेबल होते हैं, वे उनके द्वारा पढ़ाए गए विषय को पसंद करते हैं, सीखने का वातावरण निर्मित होता है, उपयुक्त सभी। तो जाहिर सी बात है कि टीचर और स्टूडेंट के बीच जब क्या होता है संबंध मधुर होता है तो बच्चे आराम से सीख भी जाते हैं, ठीक है, और बच्चे उन्हीं टीचर को लाइक करते हैं जो जिनसे उनका क्या हो अच्छा कोऑर्डिनेशन बनता है। तो इस तरह के आंसर में यहाँ पे तीनों जो आंसर है फर्स्ट वन, सेकेंड वन और थर्ड वन एक सबसे एक दूसरे से मिलता जुलता है, यानी कि सब एक दूसरे का होना जरूरी, यानी कि सारा एक दूसरे से मिलता जुलता है, मतलब कि एक होगा तो दूसरा भी होगा, दूसरा होगा तो तीसरा भी होगा, ऐसा करके कुछ है। तो इसका आंसर जो होगा उपरोक्त सभी होगा ये। नेक्स्ट वन अगर हम चार नंबर क्वेश्चंस की बात करें तो चार नंबर जो क्वेश्चंस है दोस्तों, तो चार नंबर क्वेश्चन हट गया, छोड़िए पाँच करते हैं, चार लास्ट में कर लेंगे। तो पाँच नंबर क्वेश्चंस की बात करें कि यदि आप कक्षा में पढ़ा रहे हैं और एक विद्यार्थी अचानक उस प्रश्न पूछने लगता है तो आप क्या करेंगे, ठीक है। तो देखिए इसमें सबसे पहले इसका आंसर आप लोग पढ़िए कि क्या करेंगे। तो यहाँ पे दो दो आंसर आ सकता है। देखिए जैसा कि मैं पढ़ा हूँ तो कह रहा है कि प्रश्न का उत्तर देंगे, स्वयं उत्तर खोजने के लिए प्रोत्साहित करेंगे, बीच में बाधित करने के लिए नाराज़ हो जाएंगे और उपयुक्त में से कोई नहीं। तो ये तो पहला गलत हो गया, ये नाराज़ भी हम नहीं होंगे। तो इसका आंसर ए भी हो सकता है और बी भी हो सकता है। बोर्ड कौन सा आंसर देता है ये देखना पड़ेगा, लेकिन अभी इसका आंसर जो है वो ए ही सही लग रहा है, ठीक है, कि बच्चों को प्रश्न का हम क्या करेंगे, उत्तर दे देंगे, ठीक है। अचानक कोई प्रश्न पूछा तो उत्तर दे देंगे, लेकिन अगर वो फिर आगे डिस्क आगे देखा जाएगा कि उस बच्चे का बिहेवियर कैसा है, वो बार बार प्रश्न पूछता है या जानबूझकर इंटरप्रेट करता है या पहली बार पूछा है, ठीक है, हो सकता है वो पहली बार पूछा होगा तो बच्चों के प्रश्न का क्या करेंगे, उत्तर दे देंगे, ठीक है। तो ए और बी दोनों के साथ आ सकते हैं, लेकिन हमारे हिसाब से ए लग रहा है इसका। तो पाँच के बाद हम अगर हम लोग छः पे आए क्वेश्चंस पे, तो छः नंबर का जो क्वेश्चन है दोस्तों, छः नंबर का क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है कि शिक्षण अधिगम में कौन सी प्रक्रिया की जाती है, ठीक है। तो शिक्षण जब कह रहे हैं teaching learning में क्या होता है, हम लोग आ, बोलना, सुनना, देखना, निगरानी करना, पढ़ना, लिखना, तो सभी काम तो होते ही हैं, तो उपयुक्त में से सभी। शिक्षण अभिक्रिया में क्या होता है, इनमें से सभी काम होते हैं। नेक्स्ट वन अगर हम आगे बात करें सिक्स के बाद सेवन नंबर क्वेश्चन पे, तो सेवन नंबर क्वेश्चन है हमारा दोस्तों, वो कह रहा है कि आ, अपने विद्यार्थियों के साथ मिलकर सीखने की भावना का विकास करने के लिए आप क्या करेंगे? हाँ, यानी कि आप ये कह रहा है कि what do you do to develop spirit of learning together among the students, यानी कि स्टूडेंट्स क्या करें, सीखने के लिए मोटिवेट हो, इसके लिए आप क्या करेंगे? तो छोटे अध्ययन समूह का गठन करेंगे, विद्यार्थियों को परस्पर सहायता हेतु प्रेरित करेंगे, समय समय पर समूह की रचना में परिवर्तन करेंगे, तो उपयुक्त सभी। तो हाँ, ये सारे काम स्कूल में किए जाते हैं कि बच्चे सीखते रहें। कभी ग्रुप बांट दिया जाता है, उनके ग्रुप को चेंज कर दिया जाता है, उनको मोटिवेट किया जाता है, तो ये सारा काम यहाँ पे दे ही रहा है। तो ये इसका आंसर क्या होगा? आंसर नंबर डी होगा। नेक्स्ट वन अगर हम बात करते हैं 107 के बाद 108 नंबर के क्वेश्चंस पे, तो 108 दोस्तों हमारा देखिए क्या कह रहा है कि एक शिक्षक के रूप में आपके अंदर क्षमता होनी चाहिए। कैसी क्षमता होनी चाहिए? तो पढ़िए आंसर कि अगर आप एक टीचर हैं तो आप में कौन कौन सी क्षमता होनी चाहिए। तो कह रहा है व्यक्तिगत विभिन्नताओं को पहचान करने की, विद्यार्थियों को स्वाध्याय हेतु प्रेरित करने के लिए, विद्यार्थियों में अच्छे गुण विकास करने के लिए, तो सभी तो होने चाहिए इसमें। तो आंसर आप ऐसे ही लगा के आ जाइए। तो आठ के बाद अगर हम आगे बात करें नौ नंबर क्वेश्चंस में कह रहा है कि धीमी गति से सीखने का निम्न में से क्या कारण हो सकता है, यानी कि कोई बच्चा एक धीमी गति से सीख रहा है तो क्या हो सकता है? तो घर से विद्यालय का दूर होना, तो ये तो पहले ही सरासर गलत हो गया। मूलभूत ज्ञान का अभाव, तो इसको भी हम अपने कंसिडरेशन में रखते हैं। सीमित मित्रों का होना, तो इससे उसको कोई लेना देना नहीं है, तो और तो ये भी तो गलत ही हो गया। तो इसका आंसर कौन सा हो जाएगा? एक सौ नौ का जो हो जाएगा वो बी नंबर आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट वन है, तो आंसर आप खुद ही साट सकते हैं। आप बीस क्वेश्चन हमारा लेक्चर देख लीजिएगा, तो जो भी स्टेट का कोई भी b.ed, कोई भी स्टेट का b.ed entrance exam हो तो आप आराम से देख लीजिएगा। पहले का बीस और अब जो बीस बनने वाला है वीडियो, तो ये सारा मिला के आप आराम से क्या कर सकते हैं, देख सकते हैं। नेक्स्ट कह रहा है कि एक शिक्षक को निम्नलिखित में से किस तरह से, एक शिक्षक को कक्षा में विद्यार्थियों को इस तरह से व्यवस्थित करना चाहिए कि पहला, विद्यार्थी एक दूसरे के निकट हो, विद्यार्थी एक दूसरे से अलग दूर हो, प्रत्येक शिक्षक प्रत्येक विद्यार्थियों पर नज़र रख सके, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो आप खुद ही समझ गए होंगे कि कौन सा आंसर होगा, इसमें बताने का कोई ज़रूरत ही नहीं है। तो आपको इस तरह से सोच अपने अंदर डेवलप करना है। सोच डेवलप करने के बाद आप खुद ही क्या कर सकते हैं, आंसर दे सकते हैं। खुद ही क्या कर सकते हैं, आप आंसर दे सकते हैं। नेक्स्ट वन क्वेश्चन एक सौ बारह है, ग्यारह कहीं मिसिंग है तो बारह हम लोग देख लेते हैं कि यदि आपकी कक्षा में कोई विद्यार्थी दुर्व्यवहार करता है तो आपको क्या करना चाहिए। आपकी कक्षा में कोई विद्यार्थी दुर्व्यवहार करने लगता है तो आपको क्या करना चाहिए? तो पहला है उसकी अवहेलना करनी चाहिए। तो नहीं, उसको उसको कुछ ना कुछ तो हमको उसको, उसके बारे में हमको एक्शन लेना पड़ेगा, तो अवहेलना करना चाहिए, तो ये आंसर तो गलत हो गया। उसे शाब्दिक रूप से उसे सज़ा देनी चाहिए। अशाब्दिक यानी कि punishing with verbal message, non verbal message, यानी कि कुछ बोल के या कुछ सांकेतिक रूप से, ठीक है, अशाब्दिक मतलब संकेत रूप से उसको सजा देना चाहिए। अलग से बुलाकर परामर्श देना चाहिए। तो ये आंसर मोस्ट एक्यूरेट है पेडागॉजी के हिसाब से, teaching and learning के हिसाब से, कि सबसे पहले उसको हम अलग बुलाएंगे और उसको क्या करेंगे, कुछ परामर्श देंगे जिसके बाद, जिससे के कारण हो सकता है वो बच्चा क्या हो जाए, सुधर जाए। नेक्स्ट वन है थर्टीन नंबर क्वेश्चन। थर्टीन जो है हमारा वो कुछ ऐसा है कि यदि आपकी कक्षा में कुछ बच्चे लगातार गृह कार्य नहीं कर रहे हैं तो आप क्या करेंगे। तो इस तरह के क्वेश्चंस में हम जनरली आप बहुत पहले भी बता चुके हैं कि हम कारण जानने का प्रयास करेंगे। तो इसमें हम जो हमारा पहला बीस क्वेश्चंस है, बीस वीडियो का लेक्चर सीरीज है पुराना पिछले साल का बना हुआ, तो उसको आप एक बार ज़रूर से देखिए, तो उससे आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिल जाएगा। और नवा नया जो बीस लेक्चर आ रहा है उसको भी आप देखिए। तो 113 के बाद अगर हम बात करें 114 में, तो शिक्षा, एक शिक्षक को जानकारी होनी चाहिए। तो शिक्षक अगर आप बनना चाहते हैं तो आपको क्या-क्या जानकारी होनी चाहिए। तो पहला विषय की, बाल मनोविज्ञान की, है ना, चाइल्ड फिजिकल फिजियोलॉजी के बारे में, टीचिंग टेक्नोलॉजी के बारे में, तो सभी तो आपको ज्ञान होनी ही चाहिए। तो इसमें से उपरोक्त सभी आंसर हो जाएंगे, है ना। तो ये बहुत ही ज़्यादा आसान सा चैप्टर होता है, बस आपको क्या करना, बेसिक कंसेप्ट बिल्डअप करना। अगर आपके पास बेसिक कंसेप्ट आ गए तो फिर इस चैप्टर्स में आपको 25 क्वेश्चंस में आप 20 से 22 करके ले जाएंगे, ठीक है। और 20 से 22 ज़्यादा करके ज़्यादा 20 से 22 जब आप कर लीजिएगा तो फिर बहुत ही आसानी से आप क्या कर सकते हैं, चैप्टर को आप सॉर्ट आउट कर सकते हैं और इसमें आप एंट्रेंस में अच्छे मार्क्स प्राप्त कर सकते हैं। तो कह रहा है कि कक्षा में पाठ्य पुस्तक का उपयोग, ठीक है, क्या है। तो देखिए कह रहा है कि सीखने का उद्देश्य प्राप्त करना, यानी कि the using of text book, class में हम लोग टेक्स्ट बुक क्यों उपयोग करते हैं। तो इसका आंसर है, पहले ऑप्शन पढ़ते हैं कि सीखने के उद्देश्य को प्राप्त करना, जो सिखाया जाए उसे परिसीमित करना, ठीक है, आ, विचारों और अवधारणाओं को समझने के लिए नए मानक सेट करने के लिए। इंग्लिश में थोड़ा पढ़ लेते हैं, to achieve learning objective, to delimit what is to be taught, ठीक है। ऐसा तो नहीं, इसके लिए तो बुक हम लोग यूज नहीं करते हैं। बुक में क्या होता है, आ, बुक का उपयोग हम लोग सीखने के लिए उद्देश्य से करते हैं, ठीक है। तो इसका आंसर ऐसे ए होगा, और हम ऑप्शन पढ़ ले रहे हैं कि आपको समझाया कैसे जाए। विचारों और अवधारणाओं को समझाने के लिए, ठीक है, समझने के लिए। तो ये विचारों और अवधारणाओं को हम लोग समझने के लिए टीचर की मदद लेते हैं, ठीक है। सिर्फ बुक की ही मदद से ऐसा हो जाता तो फिर टीचर का ज़रूरत ही नहीं पड़ता, तो ये तो रॉन्ग हो गया। नए मानक सेट करने के लिए तो नहीं, बुक से हम लोग नया मानक कहाँ सेट करते हैं, हम लोग पहले पढ़ते हैं और उसके बाद खुद से कुछ एनालिसिस करते हैं और उसके बेसिस पे हम लोग आगे का मानक सेट करते हैं। तो ये आंसर नहीं होगा, तो इसका आंसर ए होगा। तो इसका आंसर यही होगा। अब इसका एग्जैक्ट हमको एग्जाम्पल मन में आ नहीं पा रहा है, तो आप खुद ही इस पर सोचिएगा और नीचे कमेंट सेक्शन में लिखिएगा कि कैसे इसका हो रहा है। नेक्स्ट वन है कि मातृभाषा में सीखने, सीखना एक छात्र को विषय वस्तु आसानी से समझने में मदद करता है। इसमें और क्या हो सकता है, इसमें तो सीधा सा है कि जब आप मातृभाषा में सीखते हैं तो कोई चीज़ को आसानी से सीख लेते हैं, तो इसमें बहुत ज़्यादा डिस्कशन का ज़रूरत नहीं हमको समझ में आ रहा है। इसके बाद 18 नंबर क्वेश्चन, तो यहाँ तीन क्वेश्चंस मिसिंग हो गया, तो ये 23 क्वेश्चंस का ही सीरीज रहने वाला है।
शिक्षक का कक्षा कक्षा कक्ष व्यवहार अच्छा होना चाहिए, ठीक है, क्लासरूम कक्षा कक्ष का मतलब क्लासरूम बिहेवियर शिक्षक का अच्छा होना चाहिए, क्योंकि यह एक उदाहरण स्थापित करेगा, छात्रों को अधिक चौकस चौकस होंगे, वातावरण सीखने के लिए अनुकूल होगा। हाँ, तो ये छात्र इसकी सराहना करना नहीं। तो देखिए टीचर और छात्र के बीच अगर क्या होता है, वातावरण अच्छा कहने का मतलब क्या होता है, उन दोनों के बीच कोऑर्डिनेशन बन रहा है, बातचीत व्यवहार अच्छा है, तो बच्चे उसमें ज़्यादा सीख जाते हैं। आप खुद ही देखे होंगे जब आप बचपन में किसी स्कूल में पढ़ते होंगे या आप अभी भी जिस स्कूल में पढ़ते होंगे, आप जहाँ भी जिस कॉलेज में पढ़ते होंगे या फिर जो कहीं कोचिंग कॉलेज में पढ़ते होंगे, अगर उस टीचर से आपका अच्छा व्यवहार बन रहा है, उसके प्रति अच्छी सोच है, तो आप ज़्यादा अच्छे से सीखते होंगे। और अगर कोई भी टीचर के प्रति आपका निगेटिविटी माइंड में आ जाता होगा तो फिर आप कितना भी वो अच्छा सिखाना चाहेगा तो आप नहीं सीख पाएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हर एक टीचर के प्रति पॉजिटिविटी ज़रूरी है, उसके प्रति अच्छा सोच ज़रूरी है, उसके प्रति नज़रिया अच्छा होना ज़रूरी है, तभी आप अच्छे से सीख पाएंगे। एक बार उसके उसके प्रति मन में निगेटिविटी आप बैठता होगा तो आप सीखना क्या करते होंगे, छोड़ देते होंगे। तो ये बात आपको क्या करनी है, ध्यान रखनी है। आगे अगर हम बात करें 19 में दोस्तों, तो इस क्वेश्चन को हम लोग फिर से देखते हैं कि शिक्षक प्रशिक्षण आवश्यक है, है ना, यानी कि आपको b.ed का टीचिंग क्यों दिया जाना आवश्यक है। तो इसमें क्या है, दो ऑप्शन है, एक तो ए ऑप्शन और डी में टिक लगाया हुआ है, लेकिन आप ध्यान से समझिएगा इस क्वेश्चन को, ठीक है। जो बच्चा आंसर करके आया है वो ए करके आया है। तो शिक्षक कौशल बढ़ाने के लिए, स्कूल संगठन के तरीकों को समझने के लिए, विषय को ज्ञान को बढ़ाने के लिए उपयुक्त सभी। तो देखिए जब आप b.ed करिएगा तो शिक्षण कौशल तो आप में आएगा ही आएगा। स्कूल संगठन कैसे होता है, कैसे चलता है, इसके बारे में भी आपको जानकारी मिलेगी, विषय का ज्ञान भी बढ़ाना पड़ेगा आपको। तो डी, इसका आंसर क्या होना चाहिए, डी होना चाहिए, सभी सही है इसमें, ठीक है। टीचर ट्रेनिंग इसलिए आवश्यक है कि टीचर का स्किल को बढ़ाएगा, मेथड ऑफ स्कूल ऑर्गेनाइजेशन को वहाँ पे समझाया जाता है, अपग्रेड नॉलेज, ठीक है, ऑफ कंटेंट, जो आपके पास कंटेंट है उसके नॉलेज को भी क्या करा जाता है, बढ़ाया जाता है। तो इसका आंसर क्या होगा, डी नंबर होगा। नेक्स्ट में अगर हम आगे बात करें 19 के बाद 20 में, तो 20 में दोस्तों अगर हम लोग बात करेंगे तो यहाँ पे क्या कह रहा है कि के अध्ययन से छात्रों का प्रयोग और विश्लेषण क्षमता में सुधार होता है। अच्छा, the study dash dash improve the students ability to experiment and analysis. तो एक्सपेरिमेंट और एनालिसिस कहाँ किया जाता है, science में किया जाता है। तो इसका आंसर कौन सा हो जाएगा दोस्तों, डी नंबर हो जाएगा। इसका आंसर क्या हो जाएगा, डी नंबर हो जाएगा। इसके बाद हम लोग पांच क्वेश्चन इसमें और करेंगे और एक चार नंबर क्वेश्चन हमारा जो छूट गया था वो भी करेंगे। तो अभी थोड़ा सा ब्रेक ले लेते हैं एक मिनट के लिए।